वापस लेने के आखिरी दिन भी pappu yadav नहीं माने और purnea seat से चुनाव लड़ने पर आमदा है। ऐसे में अब कांग्रेस क्या करेगी, इस पर सबकी निगाहें टिकी है। कैंची छाप से पूर्णिया से चुनाव लड़ रहे pappu yadav क्या महागठबंधन के वोटों पर भी कैंची चला देंगे? ये सवाल इसलिए भी क्योंकि RJD प्रत्याशी बीमा भारती ने pappu yadav पर BJP की बी टीम होने का आरोप लगाया है।
बिहार कांग्रेस के नेताओं की लाख हिदायत के बावजूद pappu yadav पूर्णिया लोकसभा क्षेत्र से बतौर निर्दलीय उम्मीदवार चुनावी मैदान में डटे हैं। कांग्रेस नेतृत्व के दबाव के बावजूद pappu yadav ने आखिरी दिन भी अपना नाम वापस नहीं लिया। pappu yadav ने कहा कि उन्हें कैंची छाप मिला है, ये जन जन का छाप है। उन्होंने दिल्ली से लेकर पटना तक अपने साथ हुए धोखे का आरोप भी कांग्रेस पर लगाया।
हमारे चुनाव प्रचार में उन्हें नहीं आना चाहिए। हम दोनों राजनीति और सामाजिक आधार पर हम दोनों के बीच संस्कार है और हम दोनों एक दूसरे के संस्कार और संस्कृति से जीते हैं। वो अपने दायित्वों का, कर्तव्यों का निर्वहन पूरे देश में करेंगे। वो कांग्रेस की लीडर हैं। कांग्रेस उनको तय करेंगे कि कांग्रेस को क्या करना है।
pappu yadav को जीत का पूरा भरोसा है, तो इधर purnea seat से RJD प्रत्याशी बीमा भारती ये कह रही हैं कि उनके चुनाव प्रचार में pappu yadav की पत्नी रंजीत रंजन सहित कांग्रेस और महागठबंधन के कई बड़े नेता आएंगे। बीमा ने pappu yadav पर BJP की बी टीम और एजेंट बनने तक का आरोप लगाया है।
पार्टी अलग है, रिश्ता अलग है, तो महागठबंधन को निभाते हुए हमारे जो है कि समर्थन में रंजीता रंजन प्रचार में जो है कि आई। जानबूझ के जो है कि साजिश के तहत हमको लगता है कि यह BJP का जो एजेंट बन करके काम कर रहे हैं ये सभी जानते हैं।
हाल ही में बिहार कांग्रेस अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने सख्त हिदायत देते हुए pappu yadav से कहा था कि purnea seat से अपना नाम वापस ले लें, गठबंधन धर्म का पालन करें। पर अब तो pappu yadav ने कांग्रेस नेतृत्व को ही जैसे ठेंगा दिखा दिया है। सवाल यही कि अब कांग्रेस pappu yadav पर क्या एक्शन लेगी, क्योंकि pappu yadav ने हाल ही में खुद की पार्टी जन अधिकार पार्टी का विलय कांग्रेस में किया था। News eighteen के लिए पूर्णिया से कुमार प्रवीण के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।